प्राकृतिक अंगों से प्राकृतिक रूप से प्रसव सुनिश्चित कराने के लिए आगे आए आदि शंकराचार्य। यह बात बालाजी सेवक जगबीर दास ने पत्रकारों से कही। बालाजी धाम मंदिर गोलपाड़ा के चरण सेवक जगबीर दास तोमर ने बताया कि संसार के हर जीव का जन्म प्रसव प्राकृतिक अंगों से प्राकृतिक रूप से हो रहा है, जबकि हम इंसान पाषाण युग से भी पीछे चले गए हैं और भारत की महिला का प्रसव पेट चीर फाड़ कर कराया जा रहा है, उन्हें शारीरिक रूप से कमजोर किया जा रहा है। प्राकृतिक रूप से प्रसव सुनिश्चित कराने के लिए जगबीर दास द्वारा विगत दो वर्षों से अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत सभी सांसदों को कमिश्नर के माध्यम से ज्ञापन दिया गया। समय समय पर शहर के मध्य धरना दिए गए। प्रतिदिन एक सांसद का पुतला फूंकते हुए सौ सांसदों के पुतले मंदिर के सेवकों के द्वारा जलाए गए। उसके पश्चात हर मंगलवार को एक केंद्रीय मंत्री का पुतला स्थानीय सांसद के साथ फूंका गया और 26 जनवरी गणतंत्र दिवस को गली गली चौराहों चौराहों पर केंद्रीय मंत्रियों के पुतले फूंके गए। एक पत्र प्रतिदिन के हिसाब से 101 दिन माननीय प्रधानमंत्री जी को डाक द्वारा भेजा गया। उन्होंने भी उस शिकायत को व्यक्तिगत समझकर मध्य प्रदेश सरकार की ओर भेज दिया, लेकिन कोई कार्यवाही नहीं की। राजनीतिज्ञों ने, मंत्रियों ने, सांसदों ने अपने पुतले जलाना स्वीकार कर लिया, लेकिन डॉक्टरों की लूट खसोट, लालची प्रवृत्ति से जंग लड़ने में उन्होंने सहयोग नहीं किया और अपनी हार मान ली, क्योंकि इस तरह इतने पुतले जलाने का इतिहास अब तक भारत में नहीं है। अब सेवक जगबीर दास ने सनातन धर्मी आदि शंकराचार्य, धर्माचार्य, भागवत आचार्य, कथावाचक, महामंडलेश्वर, संतों महासंतों से इस ओर ध्यान देने के लिए यह पत्राचार प्रारंभ किया है और उनसे पूरी तरह उम्मीद की है कि वह इस ओर निश्चित रूप से ध्यान देंगे और भारत की महिला शक्ति को शारीरिक रूप से कमजोर होने से बचाने के लिए चिंतित होंगे, उन्हें बचाने का प्रयास करेंगे और पूर्व की भांति प्राकृतिक अंगों से प्राकृतिक रूप से प्रसव कराना सुनिश्चित कराएँगे।
मंदिर में साप्ताहिक कार्यक्रम सामूहिक रूप से हनुमान चालीसा का पाठ हुआ है, सवा मन का भोग लगा है, अभिषेक चोला श्रृंगार किया गया है प्रभु हनुमान जी महाराज का। इस मंदिर से मेरे द्वारा विगत दो वर्ष से सीजर डिलीवरी के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। उसी के तहत मेरा कहना यह है, हम मानव अप्राकृतिक रूप से पैदा हो रहे हैं महिला का पेट फाड़ के। क्या हम पाषाण युग से पीछे चले गए हैं? कौन से काल में इस तरह से पेट फाड़ कर मनुष्य का जन्म हुआ है? हमें हमारे राजनीतिक लोग नहीं बता पाए। हमने सारे सांसदों को, हिंदुस्तान की पूरी संसद में बैठे हुए सारे सांसदों को ज्ञापन दिए, हमने स्वास्थ्य मंत्रियों को ज्ञापन दिए, हमने 101 सांसदों के प्रतिदिन के हिसाब से पुतले फूंके।
हमने हर मंगलवार को केंद्रीय मंत्रियों के पुतले फूंके। यहाँ तक कि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस को चौराहे चौराहे और गली गली में केंद्रीय मंत्रियों के पुतले फूंके। क्या कहेंगे इसे? निश्चित रूप से राजनीति ने इस मामले में हार मान ली है। अब हमारे धर्माचार्य हैं, धर्माचार्यों से मेरी प्रार्थना है, निवेदन है, मांग है कि आप ही अगर धर्म को भूल जाएंगे, आप ही अगर प्रकृति को नहीं बचाएंगे, तो आखिर फिर हिंदुस्तान में इस प्रकृति को कौन बचाएगा? हमारा जन्म हमारा जन्म अप्राकृतिक रूप से, अप्राकृतिक अंगों से, अप्राकृतिक तरीके से हो रहा है। इस पर कौन विचार करेगा? इस पर कौन सोचेगा? तो राजनीतिज्ञों को छोड़कर अब मैं धर्माचार्यों, कथावाचकों के पास अपनी बात को कहने जा रहा हूँ, उन्हें जगा रहा हूँ कि वो इस मामले में हस्तक्षेप करें और आगे आएँ और सामान्य प्रसव सुनिश्चित कराने के लिए अपना जो भी कुछ प्रयास कर सकते हैं, वैज्ञानिकों से कह सकते हैं, राजनीतिज्ञों से कह सकते हैं, जो भी प्रयास कर सकते हैं वह प्रयास करें। इसी के तहत मैंने सभी चार शंकराचार्यों को, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण चारों शंकराचार्यों को चारों पीठों पर पत्र लिखा है और उनसे आग्रह किया है, प्रार्थना किया है कि वह इसमें हस्तक्षेप करें और प्राकृतिक प्रसव सुनिश्चित कराने के लिए आगे आएं।